gautam gambhir को टीम इंडिया का नया हेड Coach बना दिया गया। गंभीर जब से टीम इंडिया के नए हेड Coach बने हैं, फैंस उनको और virat kohli को एक साथ देखना चाहते हैं। आईपीएल में जंग और फिर दोस्ती के बाद दोनों के बीच सब कुछ ठीक है, लेकिन इसी बीच एक अहम अपडेट ये है कि बीसीसीआई ने जब gautam gambhir को टीम का हेड बनाने का सोचा था, तब इस दौरान पूर्व कप्तान virat kohli से कोई बातचीत या फिर सलाह नहीं ली गई। जी हां, क्रिकेट एडवाइजरी कमेटी ने अशोक मल्होत्रा, जतिन परांजपे और सुलक्षणा नाइक थी। ऐसे में Coach पद की रेस से गंभीर के साथ डब्ल्यू वी रमन का भी नाम शामिल था और सीएसी ने इस दोनों का इंटरव्यू लिया, जिसके बाद अंत में गंभीर को ये पद दे दिया गया। गंभीर ने राहुल द्रविड़ को रिप्लेस किया। ऐसे में पूर्व ओपनर श्रीलंका सीरीज के साथ कोचिंग की जिम्मेदारी लेगा। जी हाँ, बयालीस साल की उम्र में gautam gambhir टीम इंडिया के सबसे युवा Coach है। वह राहुल द्रविड़ के साथ भी ड्रेसिंग रूम शेयर कर चुके हैं। गंभीर ने पाँच साल पहले ही सभी फॉर्मेट से रिटायरमेंट का ऐलान कर दिया था। उनका आखिरी टेस्ट मैच साल 2016 में virat kohli की कप्तानी में था, लेकिन इन दोनों खिलाड़ियों के बीच उस वक्त सब कुछ खराब हो गया जब आरसीबी और लखनऊ के बीच मैच के दौरान दोनों के बीच तू तू मैं मैं हो गई। हालांकि इस आईपीएल में सब कुछ ठीक हो गया और दोनों ने एक दूसरे को गले भी लगाया। जी हाँ, हिंदुस्तान टाइम्स की खबर के अनुसार अब कहा जा रहा है कि बीसीसीआई ने जब गंभीर को टीम इंडिया का हेड Coach बनाने का फैसला ले लिया था, तब virat kohli से कोई बातचीत नहीं हुई और ना ही उन्हें कोई जानकारी दी गई। इस दौरान सिर्फ रोहित शर्मा और हार्दिक पांड्या को ही लूप में रखा गया। बता दें कि gautam gambhir का रोहित शर्मा के साथ रिश्ता बेहद अच्छा है, लेकिन ये देखना होगा कि क्यों वह द्रविड़ की तरह कप्तान के साथ अपने रिश्ते को मजबूत कर पाते हैं, क्योंकि रोहित शर्मा को द्रविड़ काफ़ी ज़्यादा पसंद थे। रोहित ने ही वनडे वर्ल्ड कप के बाद द्रविड़ को कॉल कर मनाया था और कहा था कि वो आखिरी बार टीम के लिए Coach बन जाए। हालांकि gautam gambhir जब श्रीलंका के खिलाफ टीम इंडिया को कोचिंग देंगे तो इस दौरान virat kohli और रोहित शर्मा टीम का हिस्सा नहीं रहेंगे। दोनों को वनडे सीरीज से आराम दिया गया है।